नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Crimping Tool, Crimping Tool का हम क्या फ़ायदा उठा सकते हैं और आज के परिवेश में इस टूल का कितना महत्व है। दोस्तों ये जो टूल है ये इंसुलेटेड इलेक्ट्रिकल कनेक्टर के लिए इस्तेमाल होने वाला टूल है। और आपको मैं बता दूं कि ये जो क्रिंपिंग प्लायर है ये चार काम कर सकता है अपने सिस्टम के अनुसार। अभी आप जो सामने देख रहे हैं सबसे ऊपर ये कलर कोड बने हुए हैं दोस्तों, ये है इन लग्स के लिए, इन कनेक्टर के लिए। जो लाल रंग वाला कनेक्टर होता है दोस्तों ये होता है थिन वायर यानी कि पतले गेज के वायर के लिए। जो नीले रंग वाला कनेक्टर होता है दोस्तों ये होता है मीडियम वायर गेज के लिए, और ये पीले वाला थिक वायर यानी कि हैवी गेज के लिए। यानी कि पीला हैवी गेज है, नीला मीडियम गेज है और लाल बिल्कुल लाइट गेज है। और ये जो आप होल देख रहे हैं दोस्तों इसका भी बहुत बड़ा फ़ायदा है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, वीडियो में बने रहिएगा। जो दोस्त नए हैं इस टूल्स का इस्तेमाल करना हमें आज के प्रवेश में अवश्य आना चाहिए। यहाँ से भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, वो भी हम वीडियो में जानेंगे इसका यूज़ क्या है यहाँ पर। और जो सबसे नीचे आप देख रहे हैं दोस्तों इसका भी काफ़ी अच्छा इस्तेमाल होता है, वो भी हम जानेंगे। यानी कि इस एक क्रिंपिंग प्लायर में चार काम हम ले सकते हैं। और आज जैसे जैसे हमारे refrigeration सिस्टम में जो refrigerant आ रहे हैं फ्लेमेबल, उनके लिए ये इस्तेमाल करना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है दोस्तों, क्योंकि अगर आपने कोई भी जोड़ लूज छोड़ दिया तो वो हमें काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है, हमारे कस्टमर को भी काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है। देखिए जो ये हिस्सा दोस्तों ये एक वायर कटर का काम करता है और काफ़ी अच्छी तरह से ये वायर को काट देता है, ज़्यादा जोर लगाने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती, काफ़ी सफाई से वायर की कटिंग कर देता है। जो ये नीचे वाला हिस्सा दोस्तों इससे हम अलग अलग गेज की वायर को आसानी से उसके इंसुलेशन को छील सकते हैं, जिससे हमारी वायर का लॉस भी नहीं होता। जो हमारी कॉपर की वायर के रेशे हैं वो इससे नहीं कटते और बिल्कुल स्मूथली से हमारा जो इंसुलेशन है वायर के ऊपर वो अलग हो जाता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल कोई भी रेशा हमारा इंसुलेशन हटाते हुए इंसुलेशन के साथ नहीं आया। नहीं, अक्सर प्लायर के साथ जब हम ऐसा करते हैं तो काफ़ी रेशे उसके साथ कट जाते हैं जो हमारी वायर के गेज को पतला कर देते हैं। दोस्तों जो ये हमारे थिम्बल हैं, इंसुलेटेड हैं, जब भी हमें इन्हें क्रिम्प करना होता है तो आपको जो वायर हम इंसुलेशन हटाते हैं तो उसको घुमाना नहीं है, आपको ऐसी ही अवस्था में हमें इस लग्स में यानी इस कनेक्टर में उसे इंटर करना है। जो आगे वाला हिस्सा है जो छीला हुआ दोस्तों ये लास्ट तक पहुंचना चाहिए, जो अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। उसके बाद इंसुलेशन हमारा उससे आगे नहीं जाता, इसलिए हमें उचित वायर, उचित गेज की वायर के साथ उचित ही हमें कनेक्टर लेना होता है।
काफ़ी आसानी से ये थिम्बल को बिल्कुल मजबूती से लगा देगा। अब हम नीले रंग वाले स्लॉट में हमने इस थिम्बल को डाला और प्लायर को दबाव से ज़्यादा हमें ज़ोर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और आप देखेंगे कि ये जो कनेक्टर है ये बिल्कुल भी लूज़ नहीं होता। अक्सर हम प्लायर के साथ जब करते हैं तो काफ़ी लूजिंग रह जाती है, जो कि नुकसान पहुंचा सकती है। दोस्तों ये इंसुलेटेड रिंग टर्मिनल होते हैं। कुछ हमारा जो फोर कनेक्टर होते हैं वो भी मैं आपको आगे आने वाली वीडियो बताऊंगा कि कौन सा थिम्बल हम किस नाम से पुकारते हैं। तो दोस्तों आपने देखा तीन यूज़ हम कर चुके हैं इस प्लायर के। अब हम चौथा यूज़ करने जा रहे हैं जो भी काफ़ी यूज़फुल है। अभी आप जो ये मेरे हाथ में पेच देख रहे हैं ना, और इसको मैं इसके दूसरे हिस्से को जिसे हम निकाल देते हैं और फिर हम उचित होल में डालकर इसे, जैसे आप डालेंगे तो इसमें चूड़ियाँ होती हैं और हम इसे टाइट कर देते हैं। आपको जितना भी ये स्क्रू काटना है उतना आप नीचे की तरफ ले जाएं और फिर हम इस स्क्रू को काट सकते हैं दबाव डालकर। लेकिन आपको दबाव आराम आराम से डालना है, ज़्यादा एकदम से दबाव नहीं देना है। इसको जैसे हम आहिस्ता आहिस्ता दबाव डालते जाएंगे तो ये आहिस्ता आहिस्ता कटता जाएगा और उसका ये फ़ायदा होगा कि इसके कटने के बाद हम उस नट को भी दोबारा इस स्क्रू पर टाइट कर सकते हैं, यानी कि इसकी जो थर्ड है, इसकी चूड़ियाँ हैं वो ख़राब नहीं होती। यही इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है, यानी कि एक क्रिंपिंग प्लायर के चार हम यूजेस कर सकते हैं और जो आज के परिवेश में काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों आजकल आप देखते हैं कि इन्वर्टर टाइप एयर कंडीशनर की पीसीबी आती है और इनमें इन कनेक्टरों का उपयोग करना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि उनमें फ्लेमेबल refrigerant होते हैं जो हल्की सी भी लूजिंग वायर होने से काफ़ी नुकसान पहुंचा सकते हैं हमें भी और हमारे कस्टमर को भी। तो दोस्तों ये था crimping tool for insulated electrical connector. Video को लाइक और शेयर अवश्य कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मैं आपको आगे ऐसे ही ज्ञानवती वीडियो अपलोड करता हूँ। धन्यवाद।